ब्रेकफास्ट में इन 5 चीजों का सेवन भूल कर भी न करें, कैंसर होने का खतरा हो जाएगा कई गुना, तुरंत हटाएं प्लेट से। कैंसर जानलेवा बीमारी है, अगर शुरुआत में पता न चले तो इसका इलाज मुश्किल हो जाता है। कैंसर के लिए कई चीज़ें जिम्मेदार होती हैं, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा हमारा खान पान है। कुछ लोग ब्रेकफास्ट में कैंसर कारक फूड का सेवन करते हैं। प्रोसेस्ड मीट में कई तरह के कार्सिनोजेन केमिकल होते हैं, जिससे कैंसर का खतरा कई गुना बढ़ जाता है। पॉपकॉर्न को अल्ट्रा प्रोसेसिंग से बनाया जाता है, इसमें PFOA product होता है जो कैंसर कारक होता है। Cancer causing breakfast foods. Cancer बेहद खतरनाक बीमारी है, अगर शुरुआत में इसका पता न चले तो इसका इलाज मुश्किल हो जाता है। WHO के मुताबिक हर साल करीब 1 करोड़ लोगों की मौत कैंसर के कारण हो जाती है। बीमारियों से होने वाली प्रत्येक 6 में से 1 मौत कैंसर की वजह से होती है। कैंसर के कई कारण होते हैं, लेकिन इनमें से अधिकांश कारणों के लिए इंसान खुद जिम्मेदार होता है। नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन में प्रकाशित एक साइंटिफिक पेपर के मुताबिक सिर्फ 5 से 10% कैंसर के मामले ही जेनेटिक होता है। बाकी सारे कैंसर के कारण लाइफस्टाइल या पर्यावरण है। आंकड़ों के मुताबिक कैंसर से होने वाली 25 से 30% मौतों के लिए तंबाकू जिम्मेदार होता है, जबकि 30 से 35% कैंसर से होने वाली मौतों के लिए खराब डाइट जिम्मेदार होती है। इंसान का खान पान इतना खराब हो गया है, उससे कैंसर जैसी घातक बीमारियों का जोखिम कई गुना बढ़ गया है। यहाँ हम बता रहे हैं कि ब्रेकफास्ट के दौरान कुछ लोग कैंसर कारक फूड का सेवन करने लगते हैं, जिसके कारण उन्हें भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कैंसर के लिए जिम्मेदार ब्रेकफास्ट नंबर 1, चाय के साथ बिस्कुट। चाय के साथ नियमित रूप से बिस्कुट का सेवन कैंसर का कारण बन सकता है। इसके अलावा चाय के साथ किसी भी तरह के अल्ट्रा प्रोसेस्ड कुकीज से ओवरियन कैंसर का खतरा कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। Imperial College London School of Public Health ने 2 लाख लोगों पर एक अध्ययन में पाया कि नाश्ते में अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड का सेवन का ज़्यादा सेवन कैंसर के जोखिम को कई गुना बढ़ा देता है, खासकर ओवरी और brain cancer. Number 2, bread butter. रोजाना ब्रेकफास्ट में अल्ट्रा प्रोसेस्ड ब्रेड का सेवन सेहत के लिए खतरनाक है। इससे भी ओवरी कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। वर्ल्ड कैंसर रिसर्च फंड ने अपने अध्ययन में बताया कि mass produced bread, ice cream, breakfast cereals, hamburger आदि का नियमित सेवन कैंसर के खतरे को कई गुना बढ़ा देता है। Number 3, microwave popcorn. Popcorn भी अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट है। अगर हम घर में पॉपकॉर्न खुद से बना लेते हैं और उसमें कोई केमिकल नहीं मिला है तो इससे नुकसान नहीं होता, लेकिन बाहर के पॉपकॉर्न को अल्ट्रा प्रोसेसिंग से बनाया जाता है।
इसमें PFOA product होता है जो कैंसर कारक होता है, इसलिए सुबह नाश्ते में पॉपकॉर्न का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर 4, पोटैटो चिप्स। कुछ नाश्ते में चाय के साथ पोटैटो चिप्स का भी सेवन करते हैं। पोटैटो चिप्स सेहत के लिए अच्छा विकल्प नहीं है, ये वैसे ही नुकसान पहुंचाता है। इसमें अत्यधिक मात्रा में सोडियम और फ्राई के लिए ट्रांस फैट का इस्तेमाल किया जाता है। इससे इसमें सैचुरेटेड फैट की मात्रा बढ़ जाती है। वहीं इसे उच्च तापमान पर बनाने के कारण इसमें एक्रिलामाइड कंपाउंड बढ़ जाता है जो कैंसर कारक केमिकल है। इसलिए सुबह सुबह नाश्ते में चाय के साथ पोटैटो चिप्स का सेवन न करें। Number 5, processed meat. शहरों में प्रोसेस्ड मीट से बने फूड के सेवन का प्रचलन बढ़ा है। प्रोसेस्ड मीट में कई तरह के कार्सिनोजेन केमिकल होते हैं जिससे कैंसर का खतरा कई गुना बढ़ जाता है। रेड मीट कई तरह के क्रोनिक बीमारियों की वजह बन सकता है, इसलिए प्रोसेस्ड मीट का सेवन नाश्ते में क्या कभी भी ज़्यादा नहीं करना चाहिए। अधिक जानकारी के लिए कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।